नमस्ते जी नमस्ते क्या हाल चालें आपके सर हम बहुत अच्छे हैं आप बताएगा हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं प्रेम से बोलेंगे राधे राधे audit investigation का आपका chapter आगया है question answer के लिए पहला question है कि who can conduct audit of a taxpayer GST के scenario में रहकर हमें बताना है कि audit कौन कर सकता है तो एक तो होता है section 65 के अंदर departmental audit आपका निकल के आता है जिसे की अधिकारी बड़े अधिकारी की permission लेकर initiate करता है ये एक साल, दो साल, पांच साल ये part of the year के लिए भी हो सकता है इसकी शुरुवात कहां से होते हैं कि जब बंदा अपने return फाइल कर देता है तो उसके बाद अधिकारी उस return को scrutinize करते हैं, देखते हैं और case की sensitivity के आधार पर वो एक अपना tool चुनते हैं अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है तो वो एक audit यहाँ पर conduct कर वा लेते हैं तो department का अधिकारी यहाँ पर audit करने के लिए आता है और audit complete करनी होती है तीन महीने प्लस छे महीने छे महीने के extension यहाँ पर में सकता है from the date of commencement of audit commencement of audit का मतलब होता है कि जिस दिन actual में audit initiate हुई या जिस दिन आपने books of account departmental अधिकारी के office में पहुँचा दिए तो वहाँ से तीन महीने प्लस six month के अंदर audit complete करना होता है audit जब complete हो जाएगा तो उसमें जो भी dues वगरा बनते हैं वो आपको pay करने पड़ेंगे और अगर pay नहीं करते हो, corporate नहीं करते हो, कोई दिक्कत है या इस tool से बात नहीं बन पाती है एकुता special audit जो कि section 66 में करवाया जाता है जब आपका कोई किसी प्रकार का case लगा हुआ होता है चाहे वो audit का है, investigation का है, search, seizure, etc. कोई भी proceedings आपकी चल रही है तो उस दोरान अगर दो exceptional cases में से आप fall कर रहे हैं ITC का मसला उलज रहा है या फिर output GST का कोई issue वहाँ पर उत्पन हो रहा है और अधिकारी उस point को zoom in करके देखना चाहता है more analysis उस point पर चाहता है तो यहाँ पर एक charged accountant, cost accountant की charged accountant या cost accountant की यहाँ पर appointment की जाती है कि भी यह जा जा कर दे कि वो कर क्या रहा है और वहाँ taxpayer के वहाँ वो जाएगा और भाई वो तो audit specialist ही है वहाँ जा कर audit करेगा और अपनी जो findings है, अपनी जो report है वो लाकर पकड़ा देगा अधिकारी को अधिकारी उस report का इस्तिमाल करेगा अपना order बनाने के लिए हाला कि उस report को use जब करेगा तो हो सकता है कि उसका adverse impact taxpayer पर जा रहा हो तो इस report मैं आए हुए SAR को use करने से पहले वो opportunity of being hurt देगा कि देख और बडबा कि धरा देख तेरी जो audit report आई है वो ये वाले निकल कर आई है अगर तुझे कुछ बोलना है तो बोल वरना मैं इस report को use करके finally truly demand order pass करने के लिए जा रहा हूँ वैसी वाली बात यहां पर मालिक बूले जाती है जो CA या CW या जो professional है उसकी जो appointment की जाती है वो department के दोरा की जाती है और उसका जो expenses है वो भी department है बेर करके चलता है यानि कि उसकी fees जो होगी कि उस taxpayer का already कोई cost audit tax audit किसी भी तरह का audit अगर हो चुका है तो it is totally irrelevant because हम यहां special circumstance के अंदर special audit की बात कर रहे हैं एक और आता है जो GST audit की बात करता है ये GST audit भी assessi करवाता है एक swim करवाता है एक professional से चार्ड रिकांटेंट से ये department के दोरा initiate नहीं किया जा रहा है अगर आपका जो turnover है वो 2 crore से उपर का है हाला कि कुछ एक particular year के लिए से 5 crore भी कर दिया गया है बट जो base limit है जो आपको exam के लिए ध्यान में रखना है वो 2 crore की है 2 crore से उपर का अगर आपका आ रहा है ये तो आगे section 35 जो books of account के chapter में हमारा आता है ये audit आगया audit by the department ये section 65 का आगया और ये special audit आपका section 66 के अंदर ये आपका fall करके चलता है प्रेम से बोलेंगे राधे राधे ठीके साथ ये साथ आगे है what is meant by commencement of audit जैसे कि हम जानते हैं कि जो section 65 को audit होता है उसको 3 महीने plus 6 मन्त के अंदर complete करना होता है from the date of commencement of the audit तो commencement का मतलब यहां पर क्या निकल किया आता है सर जी commencement का मतलब वही निकल किया आता है कि जिस दिन आपने books of account available करवा दिये अधिकारी के office में या फिर अधिकारी ने आपके यहां पर जो audit है वो actual में यहां पर contact कर दिया whichever is later तो वो अपना यहां पर commencement of audit consider किया जाता है वैसे करके मालिक बात कहीं जाती है ठीक है जी उसके बाद में आता है question number 3 करके what are the obligations of the taxable person when he receives the notice of the audit अगर मुझे section 65 में notice आ जाता है कि आपको audit होना है तो मैंने करना क्या है बाई कुछ नहीं करना आपने जो documents आप से मांगे गए है उन्हें आप तैयार करके रखिए अधिकारी जब आये तो उसे पूंट रूप से facilitate करना है electricity की बजली की पानी की सारे विवस्था करके चलनी है जो कागज पत्तर मांगे वो आपको provide कराना है corporate करना है हसके बात करनी है मतलब हर तरह से आपको सहीयो करना है ताकि उसको audit को timely complete करवाया जा सके और अधिकारी रुष्ट भी ना हो अगर अधिकारी रुष्ट हो गया तो दिक्कत वाली बात है अगला जो step होगा उसका वो show course notice और demand order की वहां पराकर बात कर सकता है अपनी language में लिखना है आपको answer अपनी language में है आगे बात करते है question number 4 who can order carrying out inspection and under what circumstances तो ये कौन कर सकता है हमारे नरेंदर सर नरेंदर यादर जी joint commissioner joint commissioner और higher an officer higher in rank can give such authorization only if he has reason to believe कि भई यहां पर दिक्कत हो रही है किन किन परस्थतियों में जो main offender है अपना वही दो exceptional circumstances निकल के आते हैं कि अगर उसने output tax को evade कर रहा है जैसे माली ये supply को surprise कर दिया ये stock को छपा लिया है तो यहां से इसका output tax का evasion लिकल कर आ रहा है या फिर उसने ITC access claim कर लिया है फरजी या fake belong के अधार पर दो ही चीज़ तो move करती है यही दो exceptional cases है या फिर any other contravention तो ये एक बड़ी line होती है जो lawmaker हमेशा इस्थिमार करके चलता है कि अगर कोई और भी reason रहा जहां पर आपका दिख रहा है इनकी जो नजने होती है कि जो main offender जो offense कर रहा है वो तो इतनी आसानी से पकड़ में नहीं आएगा क्योंकि सफाई से काम करता है लेकिन जो चंगु मंगुए बैचारे ये पकड़ जाते हैं और इनहीं के माध्यम से जो main offender वो यहां पर पकड़ा जाता है तो transporter, warehouse के उपर etc यह जो सहे होगी है इनका भी inspection करवाया जा सकता है वैसे करके बोला जा रहा है आगे बोलते हैं When does goods become liable to confiscation under the provision Confiscation कब किन हालातों में किया जा सकता है वो वाली बात आपसे पूछ रहे हैं यसे माली जी अगर invoice के हालाकि यह जो आपका question है यह penalty chapter से है अगर आपने penalty chapter पढ़ लिया है तो बहुत अची बात है और अगर नहीं पढ़ा है अभी तक तो हो सकता है कि जैसे आप यह वीडियो मालो question answer का वीडियो आप late देख रहे हैं हालाकि मैंने तो यह बोला कि आप हाथ क्या देखना है अगर आपने थोड़ा late देख रहे हैं वीडियो यह penalty chapter करने के बाद तो यह फिर आप question कर सकते हैं वनना आप wait कीजी इस question का answer करने के लिए पहले penalty chapter देखने के बाद ही हम करके चलेंगे तो उसमें बताया जाता है कि अगर आप goods remove कर रहे हैं लेकिन उस goods के ऊपर invoice का साया नहीं है तो आपके goods को confiscate कर लिया जाएगा या फिर मान लीजिए आप अपने goods जिस goods की बात कर रहे हैं वो books of account में कहीं भी नहीं है उसका कोई घर नहीं बनाया books of account नाम का आपने तो आपका goods confiscate किया जा सकता है या आप बिना registration के काम धंदा कर रहे हैं तो भी आपका goods यहाँ पर confiscate किया जा सकता है confiscation से पहले होता है सीजर सीज करते हैं सीज करने के बाद उसकी जो ownership होती है उस सरकार के नाम में transfer कर दी जाती है और इसी प्रकरिया को confiscation के नाम से जाना जाता है या फिर any other provision यहाँ पर भी other provision डाल दिया कि भाई यह तो ही है इसके अलावा कोई और भी हमें तुमारी OTCB हरकत हैं बिली तब भी हम आपके goods को confiscate कर सकते हैं यहाँ तक कि एक section 130 जो आएगा penalty chapter के अंदर तो उसमें यह भी लिखा हुआ है कि अगर भाई साब बाउजी जो आपका convince इस्तिमाल कर रहे हूँ वो convince भी यहाँ पर आपका confiscate किया जा सकता है पर question में हमसे पूछा गया था कि goods become liable to confiscation तो भाई जो goods है जो transport हो रहा था उसके समनम बात कर रहे हैं कर नवेंस के बारे में आपसे नहीं पूछा जा रहा है उसके बात में आते हैं what power can be exercised by an officer during a valid search किस तरह की power वो इस्तिमाल कर सकता है मैं तो कर रहा हूँ भाई साब पूरा सर्च की गाथा मैंने आपको सुनवाई joint commissioner साब के जुबानी तो भाई मैं बता दूँ उसमें कि यार जो भी कागज पत्तर है एकसेटरा है इनकी बारे में तो joint commissioner साब की सब हमारी जब बाते हुई तो उनसे मैं पता लगा कि यार इनका जो उद्देश है main focus वो goods पर नहीं है Caesar के समय बलकि books of account documentation पर है क्योंकि एक बार document हाथ में आ गए तो goods हाथ में आना कोई बड़ी बात नहीं है कागज हाथ में आना चाहिए क्योंकि goods वो contraband goods है ये बात भी तो सिद्ध कागजों सही होगी और अधिकारी की भी गर्दन फसी होई होती है किसी के हाँ जाके ऐसी सर्च आपने लपेट दिया बाईसाँ उसको जाके तो ऐसे दोड़ना कि कभी कुछ भी कर दोगे तो अधिकारी को भी यहाँ पर सिद्ध करना पड़ता है क्योंकि टेक्सपेर का भी जो वकीर होगा वो भी कोट में खड़ा होगा कि बाईसाँ ऐसे कैसे कर दिया अधिकारी है तो अधिकारी को पूरे अपने एविडेंस जुटाने होते तो उनका जो मुख्य फोकस होता है वो कागजों पर होता है और सीजर के लिए जो सामान सीज करके लाएज ला सकते हैं वो अपना जो भी ट्रक रख हायर करेंगे या अपनी गाड़ी में रखके ले आते हैं वरना अगर मालीजे काउंटेबल स्टॉक नहीं है बड़ा वेर हाउस है फैक्टरी और भाईसाब धेर सारा गोड्स पड़ा हुआ है तो कितने ट्रक लेके जाओगःай? सामान को ढोके लाने के लिए फिर अपने वेराउस मिलाके रखोगः तो ऐसा करते हैं कि वहाँ पर उस गोड्स को वहीं पर सील कर देते हैं उसके लिए और पास कर देते हैं कि इस गोड्स को किसी परकार का मॉमेंट यहां से नहीं करवाय जाएगा, तो goods उनकी priority नहीं होता है, उनकी priority होते हैं कागजात documentation, लेकिन जब हम section को पढ़ते हैं तो हमें feel ऐसी आती है कि goods को seize करने जा रहे हैं, मेरे दमाग में खुद भी आस तक ही था कि goods को seize करने जा रहे हैं, लेकिन अधिकारियों से बात चीट हु document वगरा को seize करेंगे, कोई ताला वाला बंदे ताला तोड़ सकते हैं, सारी power है हाथ खुड़े हुए होते हैं वहाँ पर आकर, ठीक है जी, तो open the break या almira वर्मिरा को तोड़ सकते हैं, वो सारी powers उनको यहां पर होती हैं, premises को seal कर सकते हैं, notice pass कर सकते हैं, goods को ठाक इला सकते ह हैं, ऐसे करके, what is the procedure for conducting search, तो search यहाला कि अब यह देखना पड़ेगा, question कितने number का है, question थोड़ा like बड़ा है, तो हम अपना पूरा search का जो procedure है, वो यहां पर लिख देंगे, जैसे कि अगर ये और ये question देखा जाए, तो लगभग एक ही जैसा question है, एक ही answer इन दोनों questions का बन बनाता है, तो मैंने आपको पूरे डाइग्रामेटिकली भी बनवाया था, latest Circulus के सम्मन में आया हुआ है, उस पर बेज़त अपना question है, कि जब अधिकारी सर्च इनिशेट करने के लिए जा रहा होता है, तो पहले एक टीम बनाई जाती है, और टीम कौन बनाता है, अब दे अरिया की जानकारी रखता होगा, जो टीम बनाई गा की इस तरह का व्यक्ति है, इस तरह का मामला है, तो यह यह वाले बंदे वाहां पर जरूरी होनने चाहीए, तो टीम बनाता है, उसके बाद में और रेज डलने वाली है, ये बात उच अधिकारियों को एका दुक्का को होती है जो टीम मेकर है उसको पता होती है बाकी लोगों को पता ही नहीं होती है क्योंकि मामलब सीक्रेट होता है गलती से भी कोई बात लीक ना हो जाए ऐसे करके बात करते हैं मालिक तो सूरज निकलने से पहले ही रेड वो अपना शुरू कर देते हैं, उन्हों बताया कि ऐसे हो सकता है कि लियर जोगिंग करने के लिए चला जाए, बंदा, घुमने फिने चला जाए, या मंदर चला जाए, मस्cić चला जाए, तो मतलब इस लिए उनका विजन ही होता है, कि सोते हैं ज वैक्टी सो रहा हो, जब हम पहूंचें कि आपने डाल दी जाकर सर्च कर दिया वहां पर जाकर तो वह invalid सर्च आपकी करार हो जाती है वैसे करके बोला जाता है तो फिर वहां पर दरवाजे पहुंचेंगे दरवाजे पहुंचकर आप अपनी आइडेटी शो करेंगे वहां पर विटनेस को बोलाएंगे अगर नहीं तो लोकलिटी में सुठाएंगे विटनेस को नहीं तो किसी और को पकड़ कर लाएंगे या किसी को भी वो बना सकते हैं और पास करके ऐसा उन्होंने बताया था विटनेस होएंगे ये अधिकारी अपनी आइडेटी के साथ साथ अपने अपने खुद की परसनल सर्च के लिए भी आफर करेंगे कि आप हमारी परसनल सर्च भी यहां पर कर सकते हो कि कहीं बाद में आप हम पर इल्जाम ना लगा दो वहां पर वो अपनी सर्च करेंगे बच्चे बूढे उनका ध्यान रख के चलेंगे जो उनके like religious sentiments होते हैं उनका бी ध्यान रख के चलेंगे है ना और तो इस तरह की बाते वहां पर हमें ध्यान में रखनी होती हैं बच्चे स्कूल जा सकते हैं बशरते की उनके बैग वैक प्रॉपर तरीके से देख ली जाए मतलब यहां पर कुल मलाकर डिस्क्रीशन आ जाती है रिकारी की जाने देगा या नहीं जाने देगा वैसे करके ठीक है तो यह हमारी बात होती है और वहां पर फिर क्या करते कि वो जो भी समान सीज किया आपने उसका पंचनामा भरा जाता हैं उसके बात में कोविड प्रिकॉशन का भी ध्यान में रखना है जैसे सर्च कंप्रीट हो तो आपको वहां से फटाफट निकलना होता और हाँ अगर मामलत सेंसिटिव है समदेशील है तो फिर वहां पर वीडियोग्राफी भी करवाई जा सकती है पंचनामा जब बन जा है और बाहर निकलने के बाद में वह पहुंचते हैं जिस अधिकारी से अथेंटिकेशन लेकर गए थे अगर सर्च एग्जिक्यूट कंप्लीटली हो गई है अच्छे से हो गई है तो जो ऑथेंटिकेशन थे उसको सीधा पकड़ाएंगे और अगर सर्च किसी वज़े से ऑ is search set to be illegal is evidence collected in the course of an illegal search admissible in trial proceedings वो क्या कह रहा है कि क्या सर्च illegal भी हो सकती है जी हाँ अगर बिना authentication के आपने सर्च कर दी है तो वो ऐसी सर्च illegal कही जाएगी लेकिन अब सवाल यह उड़ता है कि ठीक है एक joint commissioner ने इस illegal सर्च करा दी है बिना warranty सर्च करा दी उसको पूरा doubt था लेक बजपतर collect हुए हैं तो उनमें बहुत ज़्यादा गड़बढ हो रखी है काम जो किया वो illegal था लेकिन otherwise देखा जाए अगर हम authentication को side में कर दें तो बहुत ज़्यादा यहां पर tax की गड़बढ हो रखी थी तो क्या यहां पर उस taxpayer को पूर्टिया छोड़ दिया जाएगा the answer is no मालिक search तो आपकी invalid होगी लेकिन जो भी documentation वगएरा आए हैं उनके आधर पर आपको trial proceedings के तहट गुजारा जा सकता है मतला आपने जो गलत काम कर रखे हैं उनके लिए आपको इस आधार पर नहीं छोड़ा जा सकता कि search यह illegal थी ठीक है जी तो वैसी वाली बात यहां पर पढ़ जाएगा आगे बूलते हैं does does GST law have any power of detention of goods and convinces the answer is yes उनको ये detain करने के पूरी पूरी पावर दी जाती है मालिक और section 139 हम पढ़ते हैं ये भी अपना basicली ना penalty chapter के अंदर आता है penalty chapter नहीं पढ़ा है अभी तो आप इसे अभी question को ना करें और अगर माली जी आप अपना तो फिर आप इसे देख सकते हैं section 129 के अंदर वहाँ पर power दी जाती है उसको रोका जा सकता है कब रोक सकते हैं convince को बैसे कली इसे माली जी invoice नहीं है या फिर evable और invoicing में आपस में तालमिल नहीं है matching नहीं हो रही है या फिर expired evable है तो ऐसे हालात के अंदर उसको रो रोक रखते कि रोक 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 यह है डटेइन करना रोकना मतलब कर रखना मतलब सीज कर देना मतलब जैसे माली यहां स़ जा रर forcefully पकड़ लिया, यह है seize कर देना, ठीक है जी, तो वैसी वाली बात आपकी यहाँ पर करी जाती है, Is there any special document required to be carried during transport of taxable goods, the answer is yes, evable हो गया, invoice हो गया, bill of supply हो गया, या फिर अपना जो delivery चलान होता है, वो यहाँ पर आगया मालिक, तो यह documentation आपको चाहिए होते हैं वहाँ पर आका, ठीक है जी, चलो, bill of entry हो गई, अगर imported goods है तो, what do you mean by arrest, यह तो भिकार का question छोड़ो से, when can the proper officer authorized arrest of any person under GST law, इसमें आ जाता है, आपका section number 69 आ जाता है, कि arrest किन परस्तियों में होता है, तो हमने इसका scene समझा था, कि देखो, या तो आप output GST को कम कर रहे हो, या ITC को बढ़ा रहे हो, या फिर आप, या फिर आप tax के नाम पर वसूल ही कर ली है, और due date से 3 महिने बीट गए, बट अभी तक आपने payment नहीं किया है, तो ये वो तीन चार कारण हैं, जो कि यहाँ पर arrest के लिए माहौल बनाते हैं, लेकिन इसमें जो case है, उसकी जो value है, वो 2 करोड से उपर की होनी चाहिए, जो evasion निकल के आ रहा, जो fraud निकल के आ रहा, वो 2 करोड से उपर का होना तब ही यहाँ पर arrest की बात करी जा सकती है, अच्छा, और अगर amount पांच करोड से उपर का है, तो फिर arrest हो गए होगा, साथ में जो case है, ये गरम case की कटेगरी में आ जाता है, यानि कि वो एक cognizable और non-bailable offense बन जाता है, non-bailable का मतलब है कि अधिकारी उसे बेल नहीं दे सकता है हाँ, कोट में जरूर बेल मिल सकती है, लेकिन अधिकारी उसे बेल नहीं दे सकता, और जो फंड़े अपराद होते हैं, दो करोड से उपर, लेकिन पांच करोड तक वाले जो होते हैं, उनके अनदर arrest होने के बाद में बन्दे को बेल दी जा सकती है, अधिकारी बेल दे सकत खंडे अपरादों में अरस्ट वारंट के बिना अरस्ट नहीं कर सकते लेकिन गरम अपराद 5 क्रोड से उपर का है तो उसमें बिना वारंट के भी अरस्ट किया जा सकता है तो ये कथा है आपके section 69 के अदर selected offense होने चाहिए और 2 क्रोड से उपर के होने चाहिए तब ही हम अरस् आगे बोलते हैं what is the safeguard provided under GST law for the person who is placed under arrest अगर कोई अरस्ट हो गया है तो वो क्या करेगा depend करता कि अपराद कैसा था पहली बात तो ये कि चेकना पड़ेगा ठंडा है या गरम है तो अरस्ट वारंट देखना पड़ेगा बिना माली जी अरस्ट वारंट जरूरी था और बिना वारंट की अरस्ट कर लिया गया ऐसे हालात में ठंडे के मामले में तो ऐसा अरस्ट आपका illegal करार दे दिया जाएगा दूसरा अगर माली जीए गरम अपराद था बिना वारंट के अरस्ट कर लिया है तो 24 गंटे के अंदर उसे कोट में पेश करना जरूरी हो जाता है तो य लेकिन जो non-vailable offenses उसमें अधिकारी बेल नहीं दे सकता है तो इस प्रकार की यहाँ पर बात करी जाती है आगे हैं वेन कैंदा प्रॉपर ऑफिसर इशू समन अंडर जीएस ती लो वो कब समन दे सकता है हमारे पास आय थे कोपरिट करने वाले सक्षन सक्षन 70, 71, 72 70 था में पर के लिए 72 था चंगू-मंगू और जो अन्य सहयोगी होते हैं उनके लिए और 72 था अधिकारी पुलिस अधिकारी रेलवे के अधिकारी ग्राम पंचायत के अधिकारी डिस्टिक लिए बाकी इतने भी अधिकारी लोग है सब की सब GST अधिकारी को कौपरेट करके तो सेक्शन 70 के अंधिक अंधिकारी पर्सन है उसको यहां पर एक समन जारी किया जाएगा कि आजा मेरे राजा यहां पर आजा और आपको 15 दिन का समय दिया जाता है उसमें आप सारे डॉक्मेंट वगरा हैं वो सारे के सारे प्रोवाइड करा के चलोगे पूर रूप से आपके लेंड रवेन्य वाले आई इस अधिकारी या जिला लेवल पे अधिकारी जो है गाओं के अधिकारी और जितने भी अधिकारी लोग है सब के सब कोपिट करके चलेंगे इंच और परसन विल कोपिट तो प्ड़े जी के ऑफिसर आगे बात करते एक्स प्लेंड 66 दौन के बीच में अंतर क्या है मालिक अंतर क्या सेक्शल 65 का एक जेनर्ल सा audit है ये स्पेशल audit है ये 65 जेंक में आता है और ये 66 का जो स्पेशल audit है जब की केस मिस लगा होता है तो उसके बाद ये पिक्चर में आता है यहाँ पर specific region होता है कि आई टीच या value को लेकर output GST को लेकर कोई अगर आपने गलती कर रखी है तो वहाँ पर उसको कराया जाएगा लेकिन ये generalized way में आपका conduct करवाया जा सकता है वैसी वाली बात यहाँ पर बोली जाती है ये अधिकारी के द्वारा conduct किया जाता है और ये एक professional के द्वारा conduct किया जा सकता तो इस प्रकार से हम इन दौनों को differentiate कर सकते हैं section 65 and section 66 को ठीक सर जी आगे है explain the safeguard provided under section 69 to a person ये question तो हमारा हो गया जी ये repeat question basically 19-20 भी आपका repeat question है state the circumstance when the proper officer can authorize arrest ये भी हमारा है ये मैं आपको बता दिया आपके specified case होने चाहिए दो करोड सूपर का मसला है तो arrest की बात किया सकती section 69 पर based आपका section यहाँ पर निकल कर आता है तो ये थे आपके छोटे-छोटे questions मालिक और ऐसे ही questions आपसे exam में पूछ जाएंगे अगर इस chapter में से question आता है तो ऐसा ही question आएगा और सबसे महतपूर है यहाँ पर section number 69 पर आपका ठीक है यह वाला जो question है सबसे महतपूर मुझे यह यहाँ पर आकर लगता है तो चलो मालिक आज की मुलाकात बस इतनी और कर ले ना कल चाहे बात जितनी अब हम अगले chapter के शिरुवात करेंगे और उसके बाद फिर चर्चा को आगे बढ़ा के चलेंगे चलो thank you so much by data and love you मालिक बाई